Welcome to class eight students तो आज का हमारा टॉपिक होगा हिस्ट्री का फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी तो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का स्टेप अप जो है, उनका जो स्टेप अप हुआ था, वो कब हुआ था? वो हुआ था 1664 में। कहाँ से शुरू हुआ? पहला शुरू हो गया कहाँ से? चंदन नगर बंगाल से, फिर माही में, फिर कारिकल, फिर पौंडीचेरी, फिर मॉरिशस इन इंडियन ओशियंस तो ये मार ये मॉरिशस जो है ना, वो इंडियन ओशियंस में है। तो इन मैप के थ्रू मैं आप लोगों को दिखा दूँगा कि कौन सा जगह कहाँ पे है। और इस कंपनी को जो है कंट्रोल करने वाला प्राइवेट नहीं था, गवर्नमेंट कंट्रोल कंपनी था ये चीज़। तो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी कंसेप्ट दे के रखा है कि गवर्नमेंट और प्राइवेट जो है कंट्रोल कंपनी में क्या डिफरेंस रहता है। गवर्नमेंट कंट्रोल कंपनी जो है कोई भी डिसीजन ले तो वो खुद जो है कंपनी जो एट ए टाइम जो चला रहा होगा, वहाँ पे जो प्रेजेंट होगा वो नहीं ले सकता बड़े बड़े डिसीजंस। तो उसको गवर्नमेंट के साथ उनको जो भी कंडीशन जो भी है उनका जो है कंडीशन बेस पे होता है, उस उसी के बेस पे जो है फिर आगे जो है फाइल को फॉरवर्ड करना पड़ता है। तो प्राइवेट में क्या होता है, एट ए टाइम डिसीजन ले लेता है। अब और उसके बाद ये कहता है कि फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंडिया के बहुत सारे जगहों पे ये ये जो जितने भी मतलब जो जगह है ना, वो एक पर्टिकुलर एक एरिया जो है एक दूसरे की एरिया में यानी नज़दीक में नहीं पढ़ा जाता है। ये डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे है इंडिया का, ठीक है, साउथ साइड से है पर अलग अलग डिस्टेंस पे। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि उन लोगों ने भी बहुत सारे जगहों पे जो है कंट्रोल कर लिया था। अब मेरा कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि major role in the expansion in India, तो इंडिया में जो बड़े जगहों पे जो है उन लोगों ने जो है कंट्रोल किया हुआ था, उनका अपना ऑफिस जो उन लोगों ने खोला था, तो किसके वजह से प्ले यानी इसमें मेन रोल जो है डुप्लेक्स जो है, ये जो यहाँ पे फोटो में जो आपको डिस्प्ले करके रखा हुआ है ना, उस बंदे का नाम है डुप्लेक्स। इसी के जो गवर्नर जनरल एट पौंडीचेरी का उसका गवर्नमेंट गवर्नर जनरल बना के रखा हुआ था, तो उसी के कंट्रोल से, उसी के बेस, उसी की मदद से, उसी के वजह से जो है इतने जगहों पे क्या करना, क्या हुआ, यानी अपने जो है ऑफिस, अपने जो है कम, कंपनी का ट्रेड के लिए जो है ऑफिस खोल पाया, फैक्ट्रीज खोल पाया। तो फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट मैं मैप में आप लोगों को जो जो ऑफिस, जो जो उनका फैक्ट्रीज है जगह, उनको मैं दिखा दूँ मैप में, देन आफ्टर मैं ईस्ट इंडिया कंपनी पे डिस्कस कर लूँगा। तो नेक्स्ट, अब आप लोग इस मैप में देख सकता है कि कहाँ कहाँ जो है, जैसे कि यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि ये आपको थोड़ा क्लियर हो जाएगा कि कौन सा जगह कहाँ पे पड़ता है, उनका एड्रेस। जैसे कि ये चंदन नगर, यहाँ पे चंदन नगर, चंदन नगर यहाँ पे है, माही मा, माही यहाँ पे है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं पौंडीचेरी यहाँ पे है, ये वाला, इसमें पौंडीचेरी और कैरिकल दोनों है। और मैं आपको इंटरनेशनल मैप पे जो है ना, ये तो इंडियन मैप पे हो गया, इंटरनेशनल मैप पे मैं आपको दूसरा और एक जो मैंने आपको बोला तो वो दिखा दूंगा वहाँ पे।
मॉरिशस यहाँ पे जो है रेड कलर में।
तो ये टॉपिक जो हम अभी डिस्कस करने जा रहा है, East India Company start trade. East India Company ने 1651 में अपना ट्रेड बिजनेस जो है शुरू कर दिया। बिजनेस के लिए उनको फैक्ट्री लगवाना था, तो फैक्ट्री के लिए उन लोगों ने बंगाल हुगली जो है जगह ले लिया, यानी वहाँ से शुरू कर लिया, वो जगह से स्टार्ट कर लिया उनका फैक्ट्री, यानी उनको ट्रेड करना था, इसलिए कि वो समुद्र के नज़दीक भी था, ताकि यहाँ से इंपोर्ट एक्सपोर्ट वो दरिया के थ्रू जो है, किश्ती के थ्रू जो है आराम से वो कर सके। और उन लोगों ने क्या करना था, बाहर से सामान भी लाना था, क्योंकि इंडिया में उस वक्त तो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन तो आया नहीं था कि उनको इंडस्ट्री का इतना इंपॉर्टेंस था नहीं, तो इसलिए मशीन्स वशीन्स, क्योंकि ज़्यादातर काम जो इंडिया में जो है मेन पावर से किया जाता था, तो उस वक्त तो उन लोगों ने क्या करना है, बाहर से जो भी सामान है जो इंडिया में डिमांड है उन चीज़ों को यहाँ पे लाना था। तो उन लोगों ने मुग़ल एम्पायर उस वक्त का औरंगज़ेब से बातें कर लिया, औरंगज़ेब से परमिशन ले लिया, भाई हमें तीन गांव, उसने उनको फिर जो है क्या करते हैं ना, परमिशन दे देता है, और वो लोग जो है उनको ट्रेड करने की परमिशन दे देता है। आहिस्ते आहिस्ते थोड़ा बहुत उनका बिजनेस जो है और स्ट्रॉन्ग हो, हो रहा था। तो उसी टाइम में औरंगज़ेब को वो क्या करता है, रिश्वत खिलाता है और कम से कम तीन गांव जो है उनके अंडर दे देता है। तो अब जो है वहाँ के लोग जो है उनके अंग्रेज़ के हिसाब से काम करने लग जाता था, क्योंकि अब उनको जो है, अब उनको क्या करना, मैन पावर बढ़ाना था, तो उन, उस चीज़ के लिए उन लोगों ने उनको जगह भी मिल गया और साथ साथ में मैन पावर भी मिल गया, क्योंकि अब लोगों को जो है खाने का प्रॉब्लम हो रहा है, तो जो फूड्स का डिमांड ज़्यादा है तो वर्कर ज़्यादा से ज़्यादा उनको मिल जाएगा, क्योंकि उनका जो है काम करेगा तो वो लोग तो उनको पे कर लेता है। अब पे किस हिसाब से करता है वो अलग डिस्कशन है। अब उसके बाद आगे देख लो, अब कंपनी जो है औरंगज़ेब, अब उनका तीन गांव हो गया, अब आस्ते आस्ते उनका कंपनी स्ट्रांग होने लगा। तो अब क्या कर रहा है, औरंगज़ेब के ऊपर प्रेशर कर रहा है कि उनका जो है ग्रांट कर दो, यानी उनको परमिशन दे दो। किस चीज़ का परमिशन, उनको कि फ्री ऑफ कॉस्ट में जो है उनका कोई कस्टम ड्यूटी नहीं होगा, वो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट आराम से कर पाए। अब किसी किसी किताब में जो है लिखा हुआ है कि वो उसको परमिशन उसने दे दिया। अब कुछ किताबों में ऐसे भी लिखा हुआ है कि सेवनटीन सेवनटीन में जब वो गुजर गया था, उसके बाद जो है सेवनटीन सेवनटी सेवनटीन में जो उनका उस वक़्त जो है एम्पायरर मुग़ल एम्पायरर जो उस वक़्त का रूलर था, कौन? फ़ारूक सियार। तो उसने जो उनको परमिशन दे दिया था, उसी बलबूते पे वो लोग क्या कर देता है, अपना कंपनी को और भी जो है एक्सटेंड यानी और भी बढ़ा देता है। बहुत जो है स्ट्रोंग एक कंपनी होता है। अब बहुत सारे लोग जो है उनके कंपनी में काम करने लगता है, बहुत सारे जो है यहाँ से डिमांड ज़्यादा उनको मिल जाता है, वर्कर्स ज़्यादा से ज़्यादा उनके पास मैन पावर स्ट्रोंग होता है और उनका जो है कंपनी बहुत बड़ा कंपनी की शक्ल लेना शुरू कर लेता है। अब जब जब कि जब उनको जो है ये राइट मिल गए तो आगे वो क्या कर लेता है, आगे वो क्या करता है कि कम बट प्राइवेट ट्रेडर्स, अब कंपनी बहुत बड़ा है और जो है वहाँ पे वर्कर जो है स्ट्रॉन्ग काम कर रहा है। अब होता क्या है आगे, जितने भी वहाँ पे वर्कर्स था ना, जो भी वहाँ पे जो है वो काम कर रहा था, क्योंकि उनको गुड्स जो है जो भी सामान बनाना था वहाँ पे वो जो है हाई अमाउंट में वो लोग बना देता था, ज़्यादा से ज़्यादा मतलब जो है मकदार क्वांटिटी जो है ज़्यादा से ज़्यादा उनका अमाउंट जो है ज़्यादा था। तो उस दौरान जो है स्टोरी वहाँ पे ये भी है कि बहुत सारे ऐसे वर्कर्स था जो वहाँ से सामान को प्राइवेटली जो है वो लोग क्या करता था, बेच देता था। तो उसको हुआ क्या वहाँ पे कि company enormous loss of revenue यानी उसमें घाटा ज़्यादा होने लगा, क्योंकि उनको क्या है पहले तो वो लोग क्या कर रहा है विदाउट इतना उनके उसके माइंड में इतना प्लानिंग के साथ नहीं कर रहा था वो लोग कि वो हाई क्वांटिटी में जो है प्रोडक्ट को जो है कंपनी में बना रहा था, प्रोडक्शन कर रहा था, मैन्युफैक्चरिंग कर रहा था। तो बहुत सारे ऐसे वहाँ पे वर्कर्स था, एम्प्लॉय था, जो वहाँ के एम्प्लॉय क्या करता था, सामान बहुत सारे सामान चोरी छुपे जो है वहाँ से मतलब नॉर्मली जो है उनको वहाँ से ले लेता था, या जो है बहुत सारे ऐसे भी था कि कम मतलब कुछ अमाउंट जो है उनको पे करता था और जो है वहाँ से सामान बेच के वो लोग प्राइवेटली बाहर जो है उनको बेच देता था। तो उससे हुआ क्या प्रॉब्लम्स, उससे ये प्रॉब्लम्स हो रहा था कि अब आहिस्ते आहिस्ते कंपनी से सामान कम बिकने लगा और जो है जो प्राइवेट जो लोगों ने ऐसे जो है वर्कर्स लोगों ने ऐसे जो है रास्ते में ठेला लगा गया, कहीं पर भी किसी भी दुकानदार को भेज के जो कमा रहा था उसका जो है उसकी वजह से उनका कंपनी के ऊपर असर ज़्यादा पड़ा। तो उसकी वजह से इनॉर्मस इनॉर्मसली यानी वेरी या हाईली या बहुत बड़ा जो है नुकसान जो है कंपनी को आ गए। अब हुआ क्या, फिर उसके बाद उन लोगों का ये प्रॉब्लम जो है ठीक हो गया। पर हुआ क्या, अब जो है वहाँ के रूलर्स वीक होने लगा, तो उसी का फ़ायदा उठाते हुए बंगाल में ब्रिटिश लोगों ने अपना जो है कदम जमा दिया। अब जो है Bengal according to the come East India Company के हिसाब से चलने लगा। अब वहाँ के जो है राजा जो भी था वो जो है बहुत कमज़ोर हो गया, मुगल एम्पायर बहुत कमज़ोर हो गया। अब पूरा जो सिस्टम वो लोग चलाने लगा।